नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कंठोला, उसका ठेचा। अब देखो, कंठोला एक ऐसी सब्जी है जिसके फ़ायदे तो अनेक हैं, पर खाना किसी को पसंद नहीं है और ख़ास करके बच्चे तो अगर इसे देखते हैं तो बिल्कुल नहीं पसंद करते हैं। पर ठेचा बनाओगे तो सभी खा भी लेंगे और पता भी नहीं चलेगा। 100 ग्राम आपको कंठोला ले लेना है। काफ़ी लोग इसे Kakoda भी बोलते हैं, आप क्या बोलते हैं बताना। पानी से अच्छे से धोकर ऊपर नीचे से थोड़ा सा काट कर इसे लंबे लंबे टुकड़ों में काट लेना है। फिर गैस को ऑन करके कढ़ाई रख देनी है। ठेचा बनाया जाता है सरसों के तेल में, तो एक चम्मच सरसों का तेल, चौथाई चम्मच जीरा और इसके अंदर कच्ची मूंगफली डाली जाती है ठेचे के अंदर। फिर चाहे किसी का भी ठेचा बना रहे हो तो दो चम्मच कच्ची मूंगफली डाल देना। अच्छे से दो मिनट तक भूनने के बाद चार हरी मिर्ची कटी हुई और आठ से दस लहसुन की कलियाँ। ठेचे के अंदर लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं होता है, इसके लिए इसका जो तीखापन है वो हरी मिर्ची और लहसुन के साथ ही आता है। इन सभी को आपको अच्छे से भूनना है लगभग दो मिनट के लिए। उसके बाद ये जो कंठोला हमने काट कर रखे थे वो इसके अंदर डाल दीजिए और लगातार चलाते हुए इसे आपको अच्छे से पकाते जाना है। पर इसे आपको खुला ही पकाना है, ढककर नहीं, क्योंकि जो ठेचा बनाया जाता है ना उसमें सारी चीज़ों को हमेशा भुना जाता है। तो लगभग इसे आपको इसी तरह से पाँच से छः मिनट के लिए भूनना है, पर लगातार चलाते हुए। तो बस इसी तरह से भूनते जाए, आप देखेंगे बढ़िया सी खुशबू आना शुरू हो जाएगी। सारी चीज़ें भुन चुकी है तो इन सभी चीज़ों को आपको डाल देना है एक मिक्सर जार के अंदर। वैसे आप इसे ओखली में भी कूट सकते हैं, पर अब देखो ये जो कंठोला है ना, अगर इसे आप कूटने बैठोगे ना तो बहुत मुश्किल होगी, इसलिए मिक्सर में डाल दें, नमक भी डाल दें स्वाद के अनुसार और इसे ढककर आपको दरदरा पीसना है। अब देखो ठेचा और चटनी में यही फ़र्क होता है, चटनी पूरी तरीके से पीसी जाती है और ठेचा थोड़ा सा दरदरा। मिक्सर को पल्स मोड पर चलाना, यानी कि मिक्सर को थोड़ा चलाएं, फिर बंद करें, फिर चलाएं, फिर बंद करें। ठेचा बनकर तैयार है। इसे रोटी या पराठे या चावल के साथ लीजिए। हेल्दी है, टेस्टी है, ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।